Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ने वाले हैं Class 4 की Hindi Workbook chapter 11 padhakku ki soojh। तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आपने अभी तक padhakku ki soojh चैप्टर नहीं पढ़ा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से निकाल के भी इसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए Workbook बनाते हैं, आप भी अपना Workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखो। पढ़क्कू क्या पढ़ते थे? पढ़क्कू तर्कशास्त्र पढ़ते थे। पढ़क्कू को किस बात की फिक्र हुई? पढ़क्कू को इस बात की फिक्र हुई कि कोल्हू में बैल बिना चलाए कैसे घूमता है। पढ़क्कू ने मालिक से क्या पूछा? पढ़क्कू ने पूछा, बिना देखे तुम कैसे समझ लेते हो कि तुम्हारे कोल्हू का बैल घूम रहा है या खड़ा हुआ है? मालिक कैसे जान लेता है कि बैल घूम रहा है या नहीं? तो देखिए लिखेंगे कि जब तक बैल की घंटी बजती रहती है उसे कोई चिंता नहीं होती, लेकिन जैसे ही घंटी बजनी बंद हो जाती है मैं लोगों से पूछ लेता हूँ। पढ़क्कू ने मालिक को बेवकूफ़ क्यों कहा? क्योंकि उसने कहा कि ऐसा भी तो हो सकता है कि किसी दिन तुम्हारा बैल खड़ा खड़ा ही गर्दन हिलाता रहे। तुम्हें कौन बेवकूफ़ लगा, पढ़क्कू या बैल का मालिक? क्यों? तो पढ़क्कू, ठीक है, क्योंकि वह अपने सामने सभी को बेवकूफ़ समझता था। इसके बाद देखिए नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ लिखो। तो देखिए शब्दों का अर्थ लिखना है। गढ़ना मीन्स होता है बनाना, फिक्र मीन्स चिंता, गजब मीन्स विचित्र, ढब मीन्स तरकीब या तरीका, भेद मीन्स रहस्य, मंथिक मीन्स तर्कशास्त्र। ठीक है, अब इसी तरह से यहाँ पे जो जितने भी लिखे हुए हैं उसका आपको शब्दों का वाक्य में प्रयोग करना है। ठीक है, अब इन शब्दों का वाक्यों में प्रयोग करो। गढ़ना, तो गढ़ना मीन्स क्या होता है? बनाना। तो सोनार बहुत अच्छे अच्छे जेवर गढ़ता है। फिक्र मीन्स क्या होता है? चिंता। ठीक है, यहाँ पे सारे चीज़ का दिया हुआ है मीनिंग। तो हम लिखेंगे इसका वाक्य क्या बनाएंगे? मुझे अपने मम्मी पापा की फिक्र है। गजब, आज कितना गजब का मौसम है। ढब, हमें कोई भी काम ढब से करनी चाहिए। भेद, रावण का भेद सिर्फ विभीषण को पता था। मंथिक, पढ़क्कू मंथिक में तेज था, यानी तर्कशास्त्र में तेज था। कविता के आधार पर पंक्तियां पूरी करो।
एक रोज़ वे पड़े फिक्र में समझ नहीं कुछ पाए, बैल घूमता है कोल्हू में कैसे बिना चलाए। कोल्हू का यह बैल तुम्हारा चलता या अड़ता है, रहता है घूमता, खड़ा हो या पागुर करता है। जब तक यह बजती रहती है मैं ना फिक्र करता हूँ, हाँ जब बजती नहीं दौड़कर तनिक पूछ धरता हूँ। यहाँ सभी कुछ ठीक ठीक है, यह केवल माया है, बैल हमारा नहीं अभी तक मंतिक पढ़ पाया है। ठीक है, इसी तरह से इसे पूरा करना है। इसके बाद है नीचे दिए गए वाक्यांशों के लिए एक शब्द लिखो। तो बहुत अधिक पढ़ने वाला क्या होता है? पढ़क्कू या पढ़ाकू। जो बहुत पढ़ता है उसे हम पढ़क्कू या पढ़ाकू कहते हैं। अब बहुत अधिक लड़ने वाला तो लड़ाकू, बहुत बातें करने वाला तो गप्पू, बहुत अधिक पैसे खर्च करने वाला खर्चीला, बहुत अधिक खाने वाला तो भुक्खड़। ठीक है, उसके बाद देखिए बैल से कई काम लिए जाते हैं। बैल से लिए जाने वाले काम लिखो। तो कौन-कौन से काम लिए जाते हैं? बोझा ढोना, ठीक है, खेत जोतना, सवारी के काम, ठीक है, सवारी के काम में भी आता है बैल। ठीक है, पहले ज़माने में बहुत पहले होता था कि लोग सवारी भी करते थे, कहीं जाना होता था एक गांव से दूसरे गांव तो बैल से भी जाते थे, पीछे ठेला गाड़ी लगा के उसके बाद सवारी किया जाता था। इसके बाद देखिए पागुर शब्द का अर्थ है जुगाली करना। बैल के अलावा और कौन-कौन से पशु जुगाली करते हैं, किन्हीं छह के नाम लिखो। तो देखिए घोड़ा, बकरी, गाय, ऊंट, जिराफ, भैंस। तो जुगाली करने का आप देखिएगा कि जैसे कि गाय होती है या भैंस जो भी जुगाली करते हैं तो जैसे कि वो कुछ ना कुछ खा रहे हो, इस तरह से उसका मुंह चलते रहता है, तो वही होता है जुगाली करना। तो बकरी भी जुगाली करती है, गाय, ऊंट, जिराफ, भैंस, इस तरह से आपको छह का लिखना है। इसके बाद देखिए पढ़क्कू हमेशा नई बात गढ़ते थे, तुम भी कोई ऐसी ही नई बात गढ़ो। तो ये आपको खुद लिखना है। तो देखिए पढ़क्कू जो था वो बहुत मतलब नया नया बात गढ़ते रहता था। गढ़ना मीन्स बनाना। तो आप कौन कौन सी बातें बनाते हैं, नई नई बातें गढ़ते हैं, तो वो आप लिखें। इसके बाद देखिए नीचे कुछ शास्त्रों के नाम दिए गए हैं, अपनी अध्यापिका से पूछकर लिखो किस विषय में क्या पढ़ाया जाता है। ठीक है, तो अध्यापिका से पूछ के लिखना है। तो देखिए तर्कशास्त्र में तर्क अथवा विचार करने की कला ही तर्कशास्त्र कहलाती है। अर्थशास्त्र में इसमें धन के विज्ञान से जुड़ी सभी जानकारी होती है।
उसके बाद देखिए फिर है राजनीति शास्त्र, यह सरकार से संबंधित विज्ञान होती है। ठीक है, राजनीति के बारे में जो है पॉलिटिक्स। चिकित्सा शास्त्र में तो इसमें चिकित्सा से जुड़ी सभी जानकारी होती है। गणित शास्त्र में इसमें गणित के बारे में संपूर्ण जानकारी दी जाती है। ठीक है, तो इस तरह से सारे को बना लेंगे। इसके बाद है कि लगता है पढ़क्कू ने उस गधे की कहानी पढ़ी होगी जो नमक का बोझ कम करने के लिए नदी के बीच बैठ जाता है, लेकिन उसका मालिक उसे सबक सिखाने के लिए उस पर अगले दिन रुई लाद देता है। इस कहानी को अपने शब्दों में लिखो। ठीक है, तो इस कहानी को आप अपने शब्दों में कैसे लिखेंगे, वो किस तरह से उसका मालिक जो है उसे सबक सिखाने के लिए रुई लाद देता है, किस तरह से वो जाके जो है बैठ जाता है नदी में। ठीक है, तो ये अपने से आप कहानी खुद बनाएंगे। उसके बाद है कि नीचे दिए गए शब्दों को इस प्रकार लिखो कि इनसे अर्थपूर्ण वाक्य बन जाए। ठीक है, तो इस तरह से लिखना है आपको, जो वाक्य लगे कि बिल्कुल पूर्ण है। नहीं भी कई, नहीं भी नहीं बनाते जहाँ वहाँ बात होती कोई बात। तो ये देखिए उल्टा पुल्टा करके बनाओ, ये लिखा हुआ है। अब आपको इस तरह से लिखना है कि ये एक अर्थ बन जाए, यानी कि पूरा लगे कि संपूर्ण वाक्य बना हुआ है। तो लिखेंगे क्या, जहाँ कोई बात नहीं होती वहाँ भी नई बात बनाते। कोल्हू बिना कैसे बैल चलाए चलता में है, तो कोल्हू में बैल बिना चलाए कैसे चलता है। इसके बाद है का अड़ता या है तुम्हारे बैल चलता है कोल्हू, तो तुम्हारे कोल्हू का बैल चलता है या अड़ता है। तुम्हारा ही गर्दन बैल लगे खड़े खड़े हिलाने, तुम्हारा बैल खड़े खड़े ही गर्दन हिलाने लगे। ठीक है, उसके बाद देखिए अभी मंथिक पढ़ा हमारा नहीं है तब बैल, अभी तक हमारा बैल मंथिक नहीं पढ़ा है। ठीक है, इस तरह से इसे लिख लेंगे। इसके बाद है चित्र देखो और लिखो बैल का प्रयोग क्या निकालने के लिए हो रहा है। तो यहाँ देखिए चित्र देखिए, तो ये एक खेत का चित्र है। यहाँ बैल का प्रयोग खेतों में हल चलाने के लिए हो रहा है। अब ये वाला जो है इसमें देखिए बैल का प्रयोग कोल्हू से तेल निकालने के लिए हो रहा है। ठीक है, इसके बाद इसी तरह से इसे बना लेंगे। ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। और अगर आपको कहीं भी समझने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.